Hello beautiful ladies, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज का टॉपिक होने वाला है Everyuth 24 carat gold orange peel off mask के ऊपर। इसको भी मैंने पर्पल से ही बाई की थी। ये जो प्रोडक्ट है ये थर्टी ग्राम का है और ये फिफ्टी रुपीज़ का अमाउंट है इसका। मैं हमेशा जो भी प्रोडक्ट्स है मैं पर्पल से ही बाई करती हूँ गाइस, क्योंकि पर्पल पे ना गाइस अच्छा खासा डिस्काउंट हम लोग को मिल जाता है और कोई भी प्रोडक्ट हम लोग को आउट ऑफ स्टॉक पे नहीं रखता है। अब जो भी सर्च करते हैं ना सब सब भी इन स्टॉक पे होता है, तो मैं यूजुअली उस पर ही बाई करना प्रेफर करती हूँ। तो मैंने इसको भी उससे ही ली थी जो कि पर्पल से। आप लोग इसको कहीं से भी ले सकते हैं, मतलब ये हर सुपर मार्केट पे अवेलेबल होता है, केमिस्ट शॉप पे आपको अवेलेबल हो जाता है। हाँ गाइज़, अभी ना गाइज़ ये जो है ये क्लेम करता है कि 15 मिनट्स पे जो है इंस्टेंटली ब्राइटन अप देता है करके, जो कि वाकई में ये लोग असरदार हैं गाइज़। ये जो है वर्क करता है आपकी स्किन पे। अभी हम लोग कहीं पार्टी वगैरह, अभी शादी में कुछ जाना होता है हम लोग को, तो हम लोग के पास इतना टाइम नहीं होता कि हम लोग सजें, हम लोग मेकअप करें, तो इतना टाइम नहीं होता है किसी के पास। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस तरह के प्रोडक्ट्स हम लोग यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये कोई फिक्स तरीका होता है जो कि आप लोग के स्किन को इंस्टेंटली ब्राइटन अप कर देता है, जो कि ये वाकई में करता है। आप लोग भी इसको मस्ट ट्राई करना है गाइस। तो मैंने इसको अपने हैंड्स पे अप्लाई करके बता रही हूँ आपको। तो आप लोग का फेस आप अच्छे से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद इसको इवनली आपके स्किन पे अप्लाई कीजिए। इसके ना गाइस दो यूजेस होते हैं। एक जो है आप एज it is ऐसे ही अप्लाई करके इसको 15 टू 20 मिनट्स के बाद पील ऑफ कर सकते हैं। अभी आप लोग को फेशियल हेयर का प्रॉब्लम है, आपको अपने फेशियल हेयर रिमूव करना है, तो आप लोग जो है इसको अपोजिट डायरेक्शन पे पील ऑफ कर सकते हैं। अपोजिट डायरेक्शन पे करने से जो है कि इतना तो आपके फेशियल हेयर को अच्छे से क्लीन नहीं कर पाएगा, मतलब कुछ हद तक। अभी किसी के तो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट के हैज़ फेशियल हेयर है, आप उसको क्लीन करना है तो आप लोग इसको अपोजिट डायरेक्शन पे इसको आप रिमूव कर सकते हैं। मास्क को पील करना है अपोजिट डायरेक्शन में, तो आपके जो फेशियल हेयर है इसको कुछ हद तक तो ये रिमूव कर देता है। अगर आपको फेशियल हेयर जो है रेजर के बिना आपको फेशियल हेयर रिमूव करना है तो आप लोग को कुछ हेवी से चारकोल के पील ऑफ मास्क अवेलेबल होते हैं मार्केट में, आप उसको भी ट्राई कर सकते हैं, जो कि वो थोड़ा बहुत हार्ड होता है स्किन के लिए, बहुत हार्श होता है, जो कि पील ऑफ करने के लिए बहुत पेन होता है। तो इस पर इतना कुछ पेन नहीं होता है, तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। इस पर आप लोग देख सकते हैं ट्वेंटी फोर कैरेट गोल्ड ये जो क्लेम करते हैं, मतलब ये गोल्ड तो नहीं है, लेकिन इस पर आप लोग देख सकते हैं इस पर शिमर का पार्टिकल्स है। इस पर मतलब आप लोग इसका जो चमक है ये देख सकते हैं, जो कि गोल्ड की तरह ही ये चमक रहा है। तो as you can see it, तो इसको भी आप अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई करके इसके फिफ्टीन मिनट्स तो ये नहीं होता है guys, twenty to twenty five minutes तो होता है इसको ड्राई होने पे, जो कि मैंने अपने हैंड्स पे अप्लाई की थी तो ये इतना अच्छे से ड्राई नहीं हुआ था, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा ड्राई होने के लिए। एज यू कैन सी मेरे हैंड्स को आप देख सकते हैं, जो कि अभी ये हल्का सा ब्राइटन अप हुआ है। अगर आप अच्छे लाइटनिंग पे देखेंगे तो और भी आपको फेस जो है और अच्छे से ब्राइटन अप दिखेगा। इतना ही वीडियो है guys, please like share and subscribe to my channel.